Hello everyone and welcome to the channel My name is Ghandshawa Mordkio और आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Single Channel ABS and Dual Channel ABS के बारे में आपको कुँछ सा सिस्टम ज्याधा पसंत है Single Channel ABS और Dual Channel ABS और क्यू पसंत है वो कमेंट सेक्शन में बताना मत बूलिए पुर चली चालू करते हैं आज का ये वीडियो ओके गैस मैं उम्मेद करता हूँ कि मैक्सिमो लोगों को पता होगा ABS क्या होता है ABS होता है एंटी लॉक ब्रेकिंग सिस्टम जो कि हमारे बाइक और कार दोनों में भी यूज होता है और ये काफी safety feature है तो जो European countries है वहाँ पर ये हर बाइक के लिए हर कार के लिए mandatory है लेकिन इंडिया में फिलाल ये उतना mandatory नहीं है कि अनुदन नलीडेएस से उसमें किसा हो गा जो फ्रेंट टायर एंड रेयर टायर हें दोनों में एक speed sensor होगा साथ ये साथ में एक control wall भी होगी speed sensor क्या करेगा तर की landscape check करता है जो अपका front tire तो साथ मेंे जो ढ fand आ हृए तब करेंगा साथ में उसकी स्थी किस करेंगा और कंडिशन में अगर आपके पास आपके गाड़ी में ABS सिस्टम है तो वो फ्रेंट रेयर विल के स्पीड सेंस करेंगी और उसके सबसे वो प्रेशा रिगुलेट करेंगी और इसमें स्कीडिंग के चांसे काफी रिडिउस हो जाते हैं और साथ ही साथ में सिर्फ फ्रंट विल में ही होती है तो उसमें कैसा होगा ABS आपका सिर्फ फ्रंट विल में काम करेंगा लेकिन सेंस दोनों विल की स्पीड करेगा सिंगल चैनल में और डुवल चैनल में जो low speed bikes है या फिर low CC bikes है उसमें ही single channel ABS system launch कर रही है जैसे कि अभी अभी आपने देखा हूंगा KTMT 125 में उन्होंने single channel ABS दिया है तो इसलिए जो आजकल आपने देखा हूंगा KTM RS 200 में भी उन्होंने single channel ABS दिया है तो उसका फाइदा यही होता है कि आपकी गाड़ी सेफ भी हो जाती है आपकी बाइक सेफ भी हो जाती है साथी साथ में cost भी reduce हो जाता है तो cost maintain करने के लिए काफी आसानी होती है लेकिन आपने देखांगा Dominoor 400 में उन्होंने dual channel proper dual channel ABS दिया है और उसके कारण उसका price भी थोड़ा सा increase हो चुका है ओके गैस तो आज के वीडियो के लिए बस इतना है अगर आपको यह वीडियो पसंद आता हो तो like बटन हिटका ना बुलिए साथिया साथ में मेरे चानल को जरू सस्क्राब भीजे कोई comment आप सुजा हो है तो comment section में हुआ हुआ है